नमस्कार, स्वागत है आपका next9sports में। आईपीएल का दौर चल रहा है और ये वो दौर है जिसमें कि एक के बाद एक परफॉर्मेंस देखने को मिल रहे हैं। नए नए प्लेयर्स हैं जो कि एक के बाद एक बेहतरीन परफॉर्मेंस देने के बाद आ, टीम का जो चयन होने वाला है world cup का, वो वहाँ पे ध्यान आकर्षित कर रहे हैं चयन चयनकर्ताओं का। तो देखने की बात यह है कि जो कि इंडिया का मिडिल ऑर्डर बिल्कुल खराब परफॉर्मेंस दे रहा है, आ, तो उसमें क्या नए प्लेयर्स हैं वो अब उसमें जाके परफॉर्मेंस देने वाले हैं इंडियन टीम में, ये देखने वाली बात है। मेरे साथ हैं एडमिन सर जो कि इस पर मतलब चर्चा पे बात करने वाले हैं। सर, आपको क्या लगता है कि जो टीम में परफॉर्मेंस दे रहे हैं नए नए प्लेयर्स हो, तो क्या वो चयन कर सकते हैं इंडियन टीम में?
जी। हाँ, बिल्कुल अ, शान आपने बहुत ही इस, अ, ये एक अलग तरह का सवाल उठाया है जो कि पूरे देश में अगर देखें तो आईपीएल का पूरा खुमार छाया हुआ है। ऐसे में आपने चर्चा छेड़ी है कि क्या उन युवाओं को जो अच्छा प्रदर्शन कर रहे हैं, क्या world cup के लिए मौका मिलेगा? देखिए बिल्कुल ये चयनकर्ता के ऊपर डिपेंड करता है, लेकिन देखिए पृथ्वी शॉ जैसे नाम जब परफॉर्मेंस करते हैं और अच्छा अच्छी पारियां खेलते हैं तो देखकर लगता है कि हाँ, इनका सिलेक्शन टीम में होना चाहिए।
जी। जी जी।
लेकिन उसके बाद भी कई नाम जैसे आप अ, हार्दिक पांड्या को ले लीजिए, vijay shankar को आप बात कर सकते हैं, आप संजू सैमसन की बात कर सकते हैं, खुद rishabh pant के ऊपर भी ऊहापोह की स्थिति है कि आपकी क्या उनको लिया जाएगा या नहीं लिया जाएगा।
जी जी।
तो मतलब अभी कई सारी बातें हैं, लेकिन हाँ महत्वपूर्ण बात यह है कि क्या इनमें से किसी अ, युवा को मौका मिलेगा, क्योंकि ये बड़ा ही बेहतरीन और बड़ा सधा हुआ खेल दिखा रहा है। तो मुझे लगता है कि अगर मौका दिया जाता है तो कोई ख़राब चीज़ नहीं होनी चाहिए।
जी जी। जी, पृथ्वी शॉ के बारे में एक बात बता दूं, अंडर 19 के 2018 में कैप्टन रहे थे और उसमें ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ फाइनल world cup जिताया था।
जी।
और आठ विकेट से वो world cup जीता था। और अभी दिल्ली की तरफ से ओपनिंग कर रहे हैं पृथ्वी शॉ, जिसमें कि चार मैच खेल चुके हैं और 130 रन बना चुके हैं और उसमें 99 99 पे आउट हुए थे, जो कि बड़ा स्कोर होता है आईपीएल के हिसाब से देखें तो।
जी बिल्कुल।
और उनका स्ट्राइक रेट देखें तो एकदम बिंदास है, कोई कमी नहीं है और बेहतरीन तरीके से परफॉर्मेंस दे रहे हैं। और उसके बाद जो बात करें हम सर rishabh pant के बारे में, आपका क्या कहना है?
जी बिल्कुल। बिल्कुल, बहुत ही अ, ज़रूरी बात ये है कि हमारे पास विकेट कीपर की अगर बात करते हैं तो महेंद्र सिंह धोनी का ही नाम ज़बान पे आता है, उनका ही नाम रहता है, लेकिन उनकी जगह आखिर लेगा कौन?
जी बिल्कुल।
क्योंकि उम्र बढ़ रही है और तमाम लोग उनकी बैटिंग स्टाइल पे बात कर देते हैं कई बार कि वो बात नहीं रही धोनी में जो एक समय हुआ करती थी।
जी जी।
और कुछ तो ये भी कहते हुए नजर आ रहा है कि सिर्फ world cup तक धोनी वनडे टीम का हिस्सा है, उसके बाद शायद वो टीम में ना हो। तो ये एक ऐसी बात है कि जब हमें एक और अ, विकेट कीपर तैयार करना पड़ेगा, उसमें rishabh pant का नाम बहुत तेज़ी से ऊपर उभरता हुआ नजर आ रहा है।
जी जी।
और देखिए मैं जब लास्ट मैच में उनकी बैटिंग को देख रहा था और जिस तरह से वो बैटिंग कर रहे थे, वो छक्के मारने का स्टाइल उनका वो महेंद्र सिंह धोनी धोनी के तकरीबन तकरीबन जैसा लग रहा था।
जी जी बिल्कुल बिल्कुल।
तो ये है कि जो उनको अपना आइडल भी मानते हैं, गुरु मानते हैं अपना, तो ज़रूरी है कि rishabh pant को भी मौका दिया जाए, उनको भी आगे बढ़ाया जाए, क्योंकि बहुत टैलेंट है इस प्लेयर के अंदर।
जी।
अगर इसको मौका मिलता है तो ज़रूर आने वाले अंतर्राष्ट्रीय मैचेस में और ज़्यादा बेहतरीन परफॉर्मेंस निकल कर सामने आ सकती हैं।
जी। जी बिल्कुल, और rishabh pant ने परफॉर्मेंस दिया था ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ, जिसमें उन्हें काफ़ी आलोचनाओं का आ, सामना करना पड़ा था। लेकिन आईपीएल में देखें तो चार मैच में एक सौ तिरपन रन बना चुके हैं और जिसमें कि अठहत्तर पे वो नाबाद रहे हैं।
बिल्कुल।
और इनकी स्ट्राइक रेट देखें तो बहुत ही बेहतरीन है और छक्कों की बात करें तो दस छक्के जड़ चुके हैं मात्र चार मैचों में।
जी।
तो बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस दे रहे हैं। और बात करें तो कुछ नए खिलाड़ी और हैं जो कि संजू सैमसन हुए, श्रेयस अय्यर हुए और vijay shankar।
हम्म।
मुझे लगता है कि vijay shankar तो अपनी टीम में जगह बना चुके हैं। क्या कहना है सर आप?
हम्म। लगभग लगभग बिल्कुल सही कहा।
हाँ।
vijay shankar की अगर हम बात करें तो ऐसा लग रहा है कि क्योंकि देखिए हमारे अगर टीम की बात करें तो हमें एक सीमर चाहिए।
जी।
मुझे याद आता है कि इरफान पठान को हम कई बार ऐसे यूज़ करते थे कि एक बेहतरीन गेंदबाज थे, फिर बल्लेबाजी भी वो किया करते थे।
जी जी।
vijay shankar में मुझे कहीं ना कहीं वही छवि होती हुई नजर आ रही है कि काबिल बल्लेबाज तो हैं ही, लेकिन साथ में साथ में वो एक अच्छी मध्यम गति की तेज़ गेंदबाजी करते हैं।
जी।
तो ये एक टीम के लिए बैलेंस की स्थिति आ जाती है कि अगर मान लीजिए आपके पास गेंदबाज तीन खिला रहे हैं तो वहाँ पर एक सीमर की ज़रूरत अगर आपको पड़ रही है तो विजय vijay shankar वहाँ पर उस चीज़ को पूरा कर सकते हैं। तो ये एक अच्छा कॉम्बिनेशन हो सकता है। लेकिन क्या world cup में आ, आ, उनको तरजीह दी जाएगी? Yuvraj Singh की लगातार बात चल रही है ईशान कि क्या युवराज की जगह उनको तरजीह तरजीह दी जाएगी, ये थोड़ा देखने वाली बात होगी।
जी जी बिल्कुल। आ, जी बिल्कुल, आप सही कह रहे हैं। मैं एक बात बताना चाहूँगा कि आ, जो मिडिल ऑर्डर है वो बिल्कुल खवा खराब परफॉर्मेंस दे रहा था।
जी।
उसी में चलते देखें तो आ, सुरेश रैना, yuvraj singh, आ, दिनेश कार्तिक, अंबाती रायडू, ये जो कि परफॉर्मेंस दे चुके हैं लेकिन बहुत ख़राब परफॉर्मेंस आईपीएल में देखें तो बिल्कुल भी आ, देखने को नहीं मिला है कि हाँ यहाँ पे आप बात कर सकते हैं इंडियन टीम के लिए, world cup के लिए, लेकिन ऐसा कोई परफॉर्मेंस दिया नहीं है।
हम्म। जी।
अब बात करें तो सुरेश रैना जो कि तीन मैच खेले हैं, पचासी रन बना सके हैं वह मात्र।
हम्म।
और अंबाती रायडू तीन मैच चौंतीस रन, दिनेश कार्तिक जो कि कोलकाता के कैप्टन हैं वो तीन मैच खेले हैं, तिरपन रन बना चुके हैं।
हम्म।
बहुत ही ज़्यादा ख़राब परफॉर्मेंस देने को मिले। तो देखते हैं कि आज जो इंडियन सेलेक्टर हैं वो किसी नए चेहरे को इंडियन टीम में शामिल करेंगे। आप सर, मैं yuvraj singh की बात करना चाहूँगा।
हम्म। जी जी।
हमारे जो फैंस हैं वो भी बहुत कुछ मतलब जानना चाह रहे हैं yuvraj singh के बारे में। आ, तीन मैच खेले हैं उन्होंने, नाइन्टी फोर रन बनाए हैं और जिनमें स्ट्राइक रेट देखें तो एक सौ छत्तीस का है। आ, तो अभी कुछ खास नहीं कर पाए हैं, तो क्या देखने को मिले आगे चल?
देखिए शान, मैं yuvraj singh को हमेशा एक बहुत दिलेर दिलेर प्लेयर के तौर पर देखता हूँ।
जी।
उनकी पहली पारी ज़रा आप देखिए, हाफ सेंचुरी करते हैं, एक प्लेयर जिसके ऊपर निगाहें टिकी हुई हैं और ऐसे में अपनी टीम के लिए हाफ सेंचुरी करना और बड़ा कॉन्फिडेंट नज़र आ रहा है।
जी।
मतलब आप दूसरे मैच में देखिए लगातार चहल को तीन छक्के मारना, यानी कि ये दर्शा रहा है कि yuvraj singh के अंदर वो जो पुराना युवराज था वो कहीं ना कहीं अभी भी जिंदा है, अभी भी उनके अंदर मजबूत है।
जी जी। जी बिल्कुल।
वो अगर वो आ, अपना उनका दिन हो, अपने उनके आ, जो बैटिंग अगर उनके हिसाब से चले तो वो रन के अंबार खड़े कर सकते हैं। और तीनों मैचों में, खासकर अंतिम मैच में जिसने मुंबई हारा, उसमें हालाँकि बहुत बेहतर प्रदर्शन नहीं रहा, लेकिन फिर भी कुल मिला जुला कर मैं कहना चाहता हूँ yuvraj singh के अंदर अभी बहुत क्रिकेट बची हुई है।
जी।
अगर उनको सेलेक्टर world cup के लिए मौका देते हैं तो मेरे ख्याल में इंडियन क्रिकेट के लिए तो अच्छा हो गई। फैंस भी लगातार आपके प्रोग्राम के मैं देखता हूँ कि उसमें लगातार फैंस जिक्र करते हैं कि भाई yuvraj singh को टीम में क्यों वापस लेकर नहीं आ रहे हैं आप, यानी कि खुद जो दर्शक हैं वो भी चाहते हैं कि भाई क्रिकेट में yuvraj singh की वापसी हो भारतीय क्रिकेट में और वो एक बेहतरीन प्रदर्शन करें।
जी जी।
और कहीं ना कहीं आईपीएल में शान जो आपने आंकड़े गिनाए उसमें yuvraj singh कहीं इनसे बीस नजर आ रहे हैं, तो ये अच्छी चीज़ है।
जी बिल्कुल सही बात है। आ तो मैं बता मैं पूछना चाहूँगा सर आपसे, जैसे कि आप इंडियन टीम का मिडल ऑर्डर बिल्कुल ख़राब चल रहा है, तो आप किसको दे- जगह देना चाहोगे?
जी। बिल्कुल। हाँ, बिल्कुल, बहुत ही महत्वपूर्ण सवाल है।
जी।
दरअसल आपने 2-3 मिडिल ऑर्डर जो आईपीएल गिनवा दी, उसके बाद आप world cup के लिए जो इंडियन टीम की सिलेक्शन की बात हुई उसके ऊपर बात कर रहे हैं।
हाँ।
देखिए, बिल्कुल लगातार बात हुई है और लगातार हमारे प्रोग्राम भी इसको लेकर हुए हैं कि मिडिल ऑर्डर में चाहे अवंती रायडू को आप इस्तेमाल लेकर जा रहे हैं, केदार जाधव को लेकर जा रहे हैं, हार्दिक पांड्या को कई बार आप खिला रहे हैं, यानी कोई आपका स्थायी एक बल्लेबाज वहाँ पर नजर नहीं आ रहा है। तो ऐसे में लगातार लोग बात भी करें कि yuvraj singh को क्यों ना मौका दिया जाए। और देखिए, अगर yuvraj singh का प्रदर्शन अभी आने वाले कुछ मैचेस में अगर अच्छा रहता है तो मेरे ख्याल में ज़रूर yuvraj singh को मौका मिल सकता है।
जी बिल्कुल।
yuvraj singh एक बड़े प्लेयर हैं, बड़े टूर्नामेंट के प्लेयर हैं, बड़े मैचों के प्लेयर हैं। अगर आप देखेंगे कि जिस तरह 2011 के world cup की आप ज़रा उनकी बैटिंग और बॉलिंग देखिए, दोनों ही क्षेत्रों में बेहतरीन प्रदर्शन उन्होंने किया। फील्डिंग तो उनकी माशाल्लाह ज़बरदस्त है, यानी कि एक कंप्लीट प्लेयर हैं।
जी बिल्कुल।
अगर उनको मौका मिलता है तो इंडियन क्रिकेट के लिए भी मजबूती ही कहीं ना कहीं मिलती हुई नजर आएगी।
जी बिल्कुल सही कह रहे हैं आप। आ, हमें भी लगता है कि yuvraj singh ज़रूर वापसी करेंगे इंडियन टीम में, जैसा वो परफॉर्मेंस कर रहे हैं। अभी मात्र तीन मैच हुए हैं, लेकिन जो जिस हिसाब से वो खेल रहे हैं तो हमें बिल्कुल लग रहा है कि वो इंडियन टीम में वापसी करेंगे।
जी।
और हम बिल्कुल जानना चाहेंगे आपकी इस बारे में क्या राय है कि वो इंडियन टीम में वापसी करेंगे कि नहीं। लेकिन यहाँ पे vijay shankar की बात करें तो इन्होंने बहुत ज़्यादा अपनी टीम मतलब अपनी ओर आकर्षित किया है, मतलब बहुत ही ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस दे रहे हैं।
जी।
और जहाँ पे देखें तो मात्र तीन मैच खेले हैं और चौरासी रन बना चुके हैं। आज ज़्यादा रन नहीं है, लेकिन जिस आ, स्टेज पे वो उतरे हैं मैदान में और जिस स्टेज पे वो खेल रहे हैं आज तो बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस दिया है। चालीस रन पर नाबाद भी रह चुके हैं एक बार, दो सौ का स्ट्राइक रेट है और आते ही तबाही मचा देते हैं मैदान में। तो सर आप क्या कहते हैं इस बारे में?
बिल्कुल, नहीं सही बात है। देखिए टी ट्वेंटी के हम स्ट्राइक रेट की आपने बहुत सही बात उठा रहे हैं, क्योंकि देखिए अगर आपके अंदर ये काबिलियत है कि आप आते रनों को गेंद को बाहर बाउंड्री के भेज सकते हैं, आप रन बना सकते हैं और पिच पे बिना सोचे समझे, यानी कि बहुत सारे बल्लेबाज होते हैं कि दो ओवर तीन ओवर टिकने के बाद कहीं अपने आप को लेकर आते हैं, लेकिन ये vijay shankar एक ऐसे बैट्समैन हैं जो किसी भी परिस्थिति में अगर बैटिंग कर सकते हैं और अगर ज़रूरत आपको तो रन भी बना सकते हैं।
जी। जी। जी बिल्कुल।
और दूसरी महत्वपूर्ण बात आपने कही कि चौरासी रन बिल्कुल ठीक है, लेकिन देखिए वो परिस्थिति क्या है।
हम्म।
देखिए अगर तीस रन भी आपके प्रति पारी अगर टी ट्वेंटी में आ रहे हैं तो ये बहुत ही बड़ी बात हो जाती है।
जी बिल्कुल।
वनडे में आपके पास ओवर ज़्यादा होते हैं, टाइम ज़्यादा होता है और मौके ज़्यादा वहाँ पर होते हैं। यहाँ पर तो दंदानंद दनादन क्रिकेट है कि आइए आप छक्के चौके मारिए, ऐसे मौके कम हो जाते हैं। लेकिन एक टाइम आपको मिलता है, एक थोड़ा सा ओवर्स आपको मिलते हैं, तो आप ज़्यादा बेहतर तरीके से पिच पर टिकते हो और रन बनाते हो।
हम्म।
तो मेरे ख्याल में vijay shankar के साथ इंडियन टीम को जाना चाहिए और world cup की टीम के सिलेक्शन की बात करें तो, और बेहतरीन प्लेयर हैं, बेहतरीन गेंदबाज हैं, उनको आप अच्छे से इस्तेमाल कर सकते हैं।
जी। जी, बिल्कुल। आज जिस तरह से आईपीएल में परफॉर्मेंस दे रहे हैं तो तीन प्लेयर तो ऐसे हैं कि जो कि बिल्कुल बहुत ही ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस दे सकते हैं, जैसे कि पृथ्वी शॉ हैं, आप बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, जैसे जिस तरीके से वो खेलते हैं तो बस जाओ भैया बॉल उठा के लेके आओ बाउंड्री लाइन के बाहर से, बहुत ही ज़्यादा अच्छा खेल रहे हैं।
जी जी जी।
और rishabh pant श्रेयस अय्यर बहुत ही अच्छा परफॉर्मेंस देखा। देखना ये होगा कि यार वो इंडियन टीम में अपना चयन कर करवाते हैं तो बहुत ही अच्छी बात होगी। लेकिन यहाँ पे Yuvraj Singh yuvraj singh को देखना बहुत ज़रूरी है कि वो कैसा परफॉर्मेंस देते हैं और इंडियन टीम में वापसी करते हैं कि नहीं। हम तो यही उम्मीद करते हैं कि अभी अभी तीन मैच हुए हैं, लेकिन जिस तरीके से वो खेल रहे हैं तो वो उनका पुराना अंदाज देखने को मिल रहा है और हम उम्मीद कर रहे हैं वो वापसी ज़रूर करेंगे। सर आ, मैं एक बात पूछना चाहूँगा जो कि अंबाती रायडू और दिनेश कार्तिक जो कि अभी आ, इंडियन टीम में खेल भी चुके हैं, लेकिन जिन आ, इनका परफॉर्मेंस देखें तो बहुत ही बदतर परफॉर्मेंस दे रहे हैं, तो इसका क्या कहना है आपका?
जी। हम्म। जी बिल्कुल। हाँ बिल्कुल बिल्कुल। जो है सही बोल रहे हो, क्योंकि अवंती रायडू को हम लगातार सोच रहे थे कि वो चौथे नंबर के लिए खेलेंगे।
जी।
केएल राहुल की इसमें आप शायद मिस कर रहे हैं बात, लेकिन मैं केएल राहुल के बारे में भी कहना चाहता हूँ कि वो भी एक समय लगातार टीम के लिए खेले हैं, लेकिन देखिए अंत समय आते आते आप देखेंगे तो वो बैटिंग उनकी नजर नहीं आई, वो चीज़ उनकी नजर आई जो उनको लगता था।
जी। जी।
हालाँकि कुछ एक पारी उनकी निकल कर आ रही है, लेकिन वो क्या world cup में जा पाएंगे? और अवंती रायडू का आप जिक्र कर रहे हैं कि लगातार उनके मौके मिले हैं, लेकिन मिडिल ऑर्डर में उतनी बेहतर उनकी छवि बनी नहीं है जो हम सोच रहे थे कि उनको दिया जा सकता है मौका।
जी जी।
तो मुझे लगता है कि हो सकता है कि चयनकर्ता समझें, सोचें और Yuvraj Singh को इन पर तरजीह देते हुए उनको सिलेक्शन करें। लेकिन हाँ, फिलहाल तो ये नजर आ रहा है कि अवंती रायडू थोड़ा सा आउट ऑफ फॉर्म नजर आ रहे हैं, जो दुखद है।
जी बिल्कुल, आप सही कह रहे हैं। जी बिल्कुल। आ, तो अंबाती रायडू मुझे नहीं लगता है कि वो इंडियन टीम में अपनी जगह बना पाएंगे, लेकिन हाँ Yuvraj Singh जिस तरीके से खेल रहे हैं तो वो ज़रूर अपनी टीम आ, टीम में जगह बनाएंगे और अच्छा परफॉर्मेंस देके आ, इंडियन टीम में world cup के लिए ज़रूर खेलेंगे। और कहीं ना कहीं देखा जाए तो अच्छा कर रही है सारी टीमें और जो नए प्लेयर्स हैं वो भी अच्छा कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं जो चयन करता है उनका आ, अपनी ओर ध्यान आकर्षित करेंगे। और तो मैं भी यही जानना चाहूँगा दर्शकों से जो कि आप देख रहे हैं कि Yuvraj Singh टीम में वापसी करेंगे या नहीं, ये आप हमें ज़रूर कमेंट करके बताइए और जो हमें अच्छा लगा तो हम अपने अगले प्रोग्राम में आपकी राय ज़रूर रखेंगे।
हम्म।
नमस्कार।